हेलो गाइस, मेरा नाम है सलमान खान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Indian study. So guys, इस वीडियो में हम लोग अटल केव यानी कि अटल सुरंग के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले exam UP jail warden, UPSI और यूपी के जितने भी वनडे एग्जाम है ना, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अटल सुरंग जो कि अब विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग बन गई है और ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये हमारे लिए, और ये इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन भी हैं। तो अटल सुरंग किसने बनाई है, कितनी लंबाई है, कहाँ इसका स्टार्टिंग है, कहाँ इसके एंड पॉइंट है, क्या नॉर्थ पोल है, क्या साउथ है, ये सारी जानकारी ना हम इस वीडियो में क्वेश्चन के माध्यम से जानने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ही दबा दीजिए। चलते हैं गाइस पहले क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, बी आर ओ के अध्यक्ष कौन है? गाइस बी आर ओ का मीन्स यहाँ पर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, और इसके अध्यक्ष पूछा गया है। अब ऐसा क्यों पूछा गया है अटल सुरंग के पीछे? क्योंकि ये जो अटल सुरंग है ना वो बी आर ओ के द्वारा बनाई गई है। किसके द्वारा? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि ये बॉर्डर के पास है। अब आपको बताना है ये हमारे किस देश के पास है या किस देश के बॉर्डर के पास है। रिसेंटली इसी सुरंग के पीछे अभी हम लोग के पीछे उस देश के लिए हम लोग के लिए क्या रहा था, थोड़ा सा युद्ध की स्थिति बन गई थी, तनावग्रस्त रहा था। तो अब आंसर आप लोग बता सकते हो क्या होगा। फिलहाल बी आर ओ के अध्यक्ष, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो गाइस ऑप्शन सी यानी कि हरपाल सिंह इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अटल सुरंग का उत्तरी हिस्सा जिसका नाम है लाहौल स्पीति तेलिंग सिस्सू समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर स्थित है? तो आपको तो एक बात याद आ गई, उत्तरी हिस्सा जिसका नाम क्या है, लाहौल स्पीति है, ठीक है, ये समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर है? तो गाइस ये तीन हज़ार इकहत्तर यानी कि three zero seven one metre की ऊंचाई पर है, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी गाइस? तो इसका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी कि सात मई उन्नीस सौ साठ इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अटल सुरंग का आकार कैसा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। तो इसका जो शेप है ना वो घोड़े की नाल जैसा है, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अटल सुरंग से मनाली और लेह के बीच की दूरी कितने किलोमीटर कम हो जाएगी हमसे पूछा गया है। तो देखिए गाइस 46 किलोमीटर जो है वो दूरी कम हो जाएगी। एक्चुअली होता क्या था, अभी छः माह ये रास्ता जो है बंद रहता था सर्दी के कारण, परंतु अब ये बारह माह खुला रहेगा और इसकी जो दूरी है मनाली और लेह के बीच छियालीस किलोमीटर की कम हो जाएगी। तो ये एक फ़ायदा हुआ है और ये हमारे लिए काफ़ी प्रॉफिट वाली बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, दुनिया की सबसे लंबी सुरंग अटल सुरंग किससे जुड़ेगा या किसे जोड़ेगा? तो इसका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा गाइस? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, मनाली को लाहौल स्पीति से, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग, तो मैंने अभी अभी आपको बताया है क्या नाम है इसका, अटल सुरंग नाम है, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस? नेक्स्ट क्वेश्चन है अटल सुरंग किस दर्रे में स्थित है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा गाइस? ऑप्शन सी रोहतांग दर्रा इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि आठवें क्वेश्चन का ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जवाहर सुरंग किस दर्रे में स्थित है? देखिए रोहतांग दर्रे की बात की गई है, अब पूछी गई है जवाहर सुरंग ये किस दर्रे में स्थित है? तो ये जो जवाहर सुरंग है ना वो बनिहाल दर्रे में स्थित है, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अटल सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके ग्रुप डी जैसे लेवल एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो अटल सुरंग जो है भारत के किस राज्य में है ये पूछा गया है। तो गाइस इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? तो आप लोग बोलोगे शिमला है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और जो मैं कमेंट बॉक्स में आपको होमवर्क देता हूँ गाइस वो ज़रूर किया करो आप लोग कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। गाइस यदि वीडियो बिल्कुल भी पसंद आ रही है, थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अटल सुरंग का दक्षिणी हिस्सा, अभी मैंने आपको उत्तरी हिस्सा बताया था, अब दक्षिणी हिस्सा की बात की रही है। मनाली से कितने किलोमीटर दूरी पर तथा समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, यह हमसे पूछा गया है। तो गाइस 25 किलोमीटर की दूरी पर है मनाली से और समुद्र तल से 3060 मीटर की ऊंचाई पर है, जबकि वो उत्तरी हिस्सा कितना था, 3071 मीटर की ऊंचाई पर था और ये 3060 के मीटर की ऊंचाई पर है और 25 किलोमीटर दूर है मनाली से। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अटल सुरंग का उद्घाटन कब हुआ है? अटल सुरंग के उद्घाटन की बात की गई है तो आपको पता होगा नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था और 3 अक्टूबर 2020 को किया गया था, यानी कि ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अटल सुरंग से पहले भारत के पास सबसे लंबा सुरंग कौन सा था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिप्लेस किसको किया है इस अटल सुरंग ने? जैसे कि कोई भी नियुक्ति होती है तो आपको पता रहता है कि किसको रिप्लेस किया है, तो इसी प्रकार से आपको बताना इसका आंसर क्या ही क्या हो जाएगा। तो जो जवाहर सुरंग है ना, इसको रिप्लेस किया है अटल सुरंग ने, यानी कि तेरहवें क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब जवाहर सुरंग जो है वो कहाँ पर स्थित है हमको बताना है। तो जवाहर सुरंग जो है ना वो कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। बहुत से लोग हिमाचल प्रदेश सोच रहे होंगे, लेकिन जम्मू कश्मीर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अटल सुरंग का पुराना नाम क्या था? ये हमसे पूछा गया है अटल सुरंग का पुराना नाम। तो गाइस इसका रोहतांग सुरंग जो है पुराना नाम था। देखिए जवाहर सुरंग अलग है, रोहतांग सुरंग इसका नाम था जो अटल सुरंग कर दिया गया है, और रोहतांग दर्रा ये अलग है। रोहतांग दर्रे के अंदर है ये सुरंग, जबकि जो जवाहर सुरंग है वो सिपकिला दर्रे के अंदर है। तो दोनों ही चीज़ों आप लोग को अलग अलग तरीके से याद रखनी है, मिक्स बिल्कुल नहीं होना है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, बस इस तरीके से आपको याद रखनी है।
गाइस यदि वीडियो आपको कहीं भी बिल्कुल भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से हम लोग को मोटिवेट मिलता है। आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करोगे उतना ज़्यादा काम करने की हम लोग की पावर बढ़ती है। टाइम एंड वर्क तो आपने पढ़ा ही होगा, तो जितना ज़्यादा आप लोग लाइक करोगे ना उतनी हम लोग की वर्क एफिशिएंसी बढ़ेगी। तो आप लोग यदि अच्छा कंटेंट चाहते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों चलते हैं गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, चलिए अटल सुरंग की आधारशिला किसने रखी थी? अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन आपको नाम से पता चल रहा होगा ये अटल बिहारी वाजपेयी ने रखी थी, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दुनिया की सबसे लंबी सुरंग अटल सुरंग की लंबाई कितनी है, ये हमसे पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये लंबाई आपसे पूछी जा सकती है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, यानी कि 9.02 किलोमीटर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दुनिया की सबसे लंबी सुरंग अटल सुरंग समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर बनी है? अब मैंने आपसे ये नहीं पूछा है कि इसका उत्तरी हिस्सा कितनी ऊंचाई पर है या फिर मैंने दक्षिणी हिस्सा पूछा है। अब मैंने ये पूछा है अटल सुरंग कितनी ऊंचाई पर है समुद्र तल से। तो गाइस इसका आप लोग याद रखिएगा 3000 मीटर पर ऊंचाई है, जबकि जो हमारा उत्तरी सिरा था वो 3071 पर था और दक्षिणी सिरा मैं आपको बता ही चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस क्या है, दुनिया की सबसे लंबी सुरंग अटल सुरंग का उद्घाटन किसने किया है? अब ये उद्घाटन जो है ये तो सभी को पता है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस क्या है, दुनिया की सबसे लंबी सुरंग अटल सुरंग का निर्माण किसने किया है? तो गाइस इसका बिल्कुल सही आंसर क्या है, ऑप्शन बी, जो कि मैं सबसे पहले बता चुका हूँ, बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। एक्चुअली इसका काम क्या होता है, जितने भी बॉर्डर के पास जो रोड हैं वो कौन डालता है, बी आर ओ डालता है। जितने भी पुल हैं बॉर्डर के पास वो कौन बनाता है, बी आर ओ बनाता है। जितने भी सुरंग हैं वो कौन बनाता है, बी आर ओ। तो बॉर्डर के पास हमारा जो है ना एन एच ए आई यानी कि national highway authority of India work नहीं करता है, कौन करता है वर्क, बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो गाइस कैसी लगी आप लोग को वीडियो? ये 20 क्वेश्चन थे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, UP jail warden, UP SI, UP के किसी भी एग्जाम के लिए। तो आई होप वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा कंटेंट। प्लीज़ लाइक करिए वीडियो को, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you. जय हिंद, जय भारत।